दमुंबई टॉकीज फिल्म प्रोडक्शन और श्री निवेधन फिल्म्स प्रेजंट कुछ खो गया है, हिंदी फिल्म का अनॉंसमेंट विरार में अर्नाला स्थित स्वागत रिजॉर्ट में संपन हुआ। इस फिल्म के निर्माता अमन सिंग, निर्माता अलका नितीन मुरुडकर, निर्देशक नितीन मारुती मुरुडकर, लेखक संजै चाबरिया, डियोपी नीरवानंद हैं। वहीं इस फिल्म में कलाकार अभय पाटील, शमीम शेख, रसिकावानी, स्वाती कारनेकर, नितीन द हैं। पार destroy ले दो, तो तो खोगया अभए रत्माधा अभी उस्ष्मादा मुरुडकर इना मुरुडकर, नितीन मारुतीम मुरुडकर मैं इस फिल्म का डिरेक्टर हूँ अगर कहा जाए फिल्म के वारे में तो I will thankful to Mr. Amandji और Alka Nitin Marudkar जी जिनोंने मुझ पे भरोसा दिखाया इस फिल्म को लेकर और दूसरी बात यह है कि फिल्म जो है वो आउट अनौट कॉमेडी है अगर इसमें तड्का है सुस्पन्स फ्रिलर का ठ्रिलर और सअस्पन्स फ्रिलर खास करके इस तरह की मूवी बहुत कम हादी हैं संसरी जीन तो यह है और समें कुछ मार्कrüिट की ने लेकिन परफ संसरी आर्टिस्स लेके हम लोग यह मूवी कर रहे है इसका शूट इसी रिजॉर्ट में जुलाइ एंड तक हम लोग शुरू करने वाले सर यह फिल्म बड़े पर्दे के लिए भी और OTT के लिए भी बना रहे है कि अई यह इस के लिए इसमें जो आटिस्ट है जो कला का रहे हैं इनको हम लोग अपने कॉन्टेक्स ही हम लोग ने चूजकिया अगले उनका पूरा बैग्रण आम लोग ने चेक किया, कि आर्टिस्ट है और उनके सच में कुछ किया है या और दूसरा है कि इसमें बहुत सरे जो आर्टिस्ट है, टोटल नो लीड करेक्टर्स है, लीड में से सेविंज है, वो हू फ्रम ठीटर है, उसमें से एक लीड है, म तोटल नो गेरेक्टर से जिसमें से साथ वो आर्टिस्ट थेत्र से हैं तो मैं तो प्रफिडेंटली बता था आपको कि वो पफं मच्छा करेंगे जैसा कि आपकी पदाया कि आपकी फिल्म है पर्मेडी और फ्रीलर अगर कहा जाए तो इस फिल्म में आर्टिस्ट तो लीड है लेकिन इस फिल्म के जो लोकेशन है या कुछ उसमें चारेक्टर जैसे आपने देखा होगा उसमें ब्रिफकेस है चाता है और ए-बाइक यह जो पांच प्रोड़क्स है एक्शली है फिल्म के लीड है बिकुस पुरी स्टोरी जो इसे को लेकर पूरी गुमती है जैसे उसमें आपने देखा होगा कि ब्रिफकेस है तो वो शुटकेस एक्शन जोने के बाद क्या होता एक अगर जाओगे और आपका सुटकेस किसी और सुटकेस के साथ एक्शन जो तो फिर आपको क्या परिशा निजिलनी बड़ेंगी इसमें चार अलग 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 सुटकेस है जो एक्शन सव दी तो चार अलग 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 कबल सको उसे क्या फेश करना पढ़ेगा यह पूरी फिल्म की कहानी है अ जे नहीं यह फिल्म हम लग पूरी इसी रिजॉर्ट में कंप्लीट करने हुआ है बिगोज फिल्म की कहान ही ऐसे है कि रिजोर्ट के बार जाने की जोरुती नहीं पड़ेगी हाँ पर यह रिजोर्ट का कोना कोना इसमें शूट होगा यह आपको मैं बता दो कि आपको मैं बता सकता हूँ फिल्म में दो गाने होंगे लेकिन दोनों फिल्म से रिलेटेड होंगे कि आज का लगया होता है कि गाना चल रहा है और थेयर्टर में लोग होल के बार जाते है भीडी सिगरेट फूखने कि अपको कि गाने भी उतने बढ़िया होंगे जितने फिल्म कि स्टोरी और रैटर हमारे संजय भाई इसको लिख रहा है जितना बढ़िया लिख रहा है गाने भी उतने अच्छे होंगे यह में आपको प्रामिस करते हैं आमन जी आप बताईए जी कैसे दूरें किस पर अपने विचार किया कि मुझे ये फिल्म नहीं होता है तो फिर ढूंदे ढूंदे ये मिल गए मुझे किसे कॉंटेंट के तुरू जो पहले देखा कि इंसान अच्छे हैं काम भी बहुत अच्छा किया हो वी filt his kehave अच्छा लगाना जो काम डेखा अजरूर पहल्ट जैनूरी बहुत अच्छा काम था तुधा इसी करके अपना इनके साट रख़गह भाशलब यह जो आपने बोला कि फिल्में बहुत बनती हैं इसली बहुत फिल्में बनती हैं जो बीच में रूक भी जाती है फिर शुटिंग एक महीना रुकती है दो महीना रुकती है कशी कि शूटिंग नि भी पॉपाती है जो月 एक महीनः फिर एक महीने बाद चल जाती है तो मैं अपनो जो हमारी सूटिंग है मैं रुकने जो नहीं दूंगा इसको continue चलती रहेंगी चो हमेरे जो डिरेक्टर सर है नितिन सर इनसे हर ची डिसकस की हमेंने कि अब भी से हम प्लैनिंग मना के चले कि आगे जाके हमको पहलोना हो तो इसे करके आगे बढ़ेंगे हम लोग कि रुकने तो रुकने तो नहीं देंगे चलती रहेंगे कि अब आप पूस्टर लॉंचिंग में हम लोग तो अपने बजट का पूछा फोटीफाइव लाक्स है जो इसके अडबर्टाइजमेंट हमको छोड़के सिरफ मेकिंग मेकिंग का है अडबर्टाइजमेंट में आएंगे तब तब कि तब देखेंगे पहले हम एक अपना टार्गेट फिक्स कर रहे हैं जब हम फिल्म मेकिंग करके फ्री हो जाएंगे तो इतना अपना पोस्ट प्रडक्शन में फिल्म जाएगी तो इतना वह एडिटिंग वगरा होगी तो हम इतना उस पर काम करेंगे जो हमारी आटी औरने स्क्रिप्ट में तो बोब टाम लगया थो इक मही squash आपर हो गया कि जो Contentsного ने दिया है जो राइटर है मारे संजय सर इंपी अच्छे तो भूत मुस्किल से इन्पछी निका लिंगी तो स्टोरी मेकिंग में हमारे एक महीने से उपर हुआ है जो हीरो लोगों को ढूंडना होता है बहुत मुश्किल काम होता है खासकर अपनी फिलम में यह उनसे पूचिये जो ढूंडते हैं आप एक गुरूप में सेंड कर दो दसों की प्रोफाइल आ जाती है सामने एक अच्छे कलाकार को निकालना बहुत मुश्किल होता है अभी टाइम कम था हमारे पास मैं अपना पूरे लोगों को तो नहीं निकाल पाया है जो हमारी कास्टिंग है बट हां कुछ गिनी-चोनी कास्टिंग निकाली है मैंने तो वो है अपना थेयाटर से बिलोंग करती है बिलोंग करते हैं सब लोग अच्छे का लागा रहा है जैसे का आपने नाम सुना है कुछ खो गया है जैसे का आपने नाम सुना है कुछ खो गया है एक आउटनाओ कॉमेडी है और साथ में थ्रिलर भी है और हम लोग ने मैसेज देने के कोशिश की है डिरेक्टर सापने जो स्क्री बताई वह हिसाब से हम लोग ने मैने स्क्रीन डायलोग लिखा है और अभी अभी का जो ओडियन्स है जो लाइक करता है उस हिसाब से मैने लिखा और मैं समझता हूं कि उनको पसंद आएगी और मैं अपने अपना पूरा जितना भी मेरा यह कैटेग्रीज में लिखना है मैं पूरी तरह से लिखो और कहानी तो कहानी तो नितिन जी की है अनसेप कहानी उनकी है मैं स्क्रीन पर डियालोग लिख रहा हूं और हम लोग ने अभी पिछले एक सवा मैने से हम लोग काम कर रहे हैं तो तीसरे ड्राफ्ट में हम लोगों ने वह वान लाइन ओके की है मतब धाचा पूरा रेडी है स्टोरी पूरी रेडी है और मैंने अल्रेडी स्क्रीन पर काम कर दिया है करीवन बीस-पचिस इंस भी लिख लिख लिए एक करीवन तीन-चार दिन में मैं पूरी कंप्लीट कर लूगा और अगर ज अपने इस लोकेशन को जिसरे रेकिल के ले बोटे में है इस लोकेशन के क्या खास जिया परी पूरी फिल्म आप जो नमस्कार मेरा नाम नीरवानन्द है और ये फिल्म कुछ खो गया है तो ये है दा मुंबाई टॉकिस फिल्म प्रोडक्शन और श्री निवेदन फिल्म्स जिनके डिरेक्टर है नितीन बुरुडकर तो उन्होंने उनसे पहले हमारी कुछ फिल्म से रिलेटेड बातें ह हुई थी और काफी समय से मारी बात चल रही थी तो एक दिन उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि मुझे लग रहा है कि मेरी फिल्म के लिए आप ही सही जो है इसको आप जसिफाई कर पाओगे आप ही उसको सही हिसाब से जो है सिने पेटोग्राफी कर पाओगे और आप एक बार जो है लोकेशन पर आईए पर आप इसको रैकी करते हैं और आप अपना व्यू भी दीजिए तो जब उन्होंने मुझे एक वन लाइन सुनाया स्टोरी का तो मुझे वो इतना चैलेंजिंग लगा क्योंकि क्या होता है कि डिफरेंट लोकेशन पर जाब फिल्म शूट करते हैं तो वो इजी होता है अब एक लोकेशन के उपर दर्शकों को जकड के रखना वो स्टोरी लिखने के लिए भी चैलेंजिंग है वो डिरेक्टर के लिए भी चैलेंजिंग है वो डियोपी के लिए इवन सिनेमेटोग्राफिकली मैं जो बोलू वो भी चैलेंजिंग एक जॉब है हम लोकेशन रेकी किया ये एक रिसोर्ट में हम लोग यहाँ पर शूट करने वाले ह स्वागद रिसोर्ट बहुत बढ़िया है और मुझे परसनल लिए असा लगा कि फिल्म की या तो स्टूरी की जो डिमांड है वो यहाँ पे पूरी की पूरी एक ही रिसोर्ट के इंदर हम खतम कर पाएंगे और अच्छा एक्सप्रियेंस रहेगा जैसे कि हमेशा से जब हम किसी भी लाइन में होते हैं तो लाइन में रूमर्स होते हैं जैसे कि फिल्म इंडिस्ट्री में एक रूमर जो चलता है वो यह होता है कि फिल्म मतलब रैड कैमरे पर बनती है तो यह तो दोस्तम लोगों को ऐसा बोलते हैं कि आज मैं समझो 17-18 सा कैमरा यूज करता हूँ पहले जो चोटे-चोटे डीवी के कैमरे आते थे उससे लेके बीटा-बीटा, डीजी-बीटा, डीवी कैम, फिर सोनी के एफेक सीरीज के कैमरे जो फेल होगे फिर डीएसर सीरीज के कैमरे जिससे फिर डीजीटिलाइजेशन का जो है चालू हुआ एक नया यूग इंडिस्ट्री में, वहां से लेके, एक्सडी कैम से लेके, फिर जो है, एरी, रैड, तो मैं लोगों को ये उधारन देता हूँ, कि आपको एक गाड़ी खरीद नहीं है, आप लोगों से पुछते भईया, गाड़ी कौन से खरीद हो, बंदा आपसे बोलता है, लेना तो मर्सीडीजी लेना है, मर्सीडीज के लाव कोई जाना गाड़ी नहीं है, तो ये बात सच तो है, मर्सीडीज सिर्फ एक ब्रांड है, गाड़िया तो ओंडा सीटी भी है, तो कहने का मतलब यह है कि डिजिटलाइजेशन के बाद एक फाइदा यह हुआ है कि छोटे-छोटे कैमरे पे, जब हम सीनेमा लैंसी यूज करते हैं, प्रॉपर सीनेमा लैंसी यूज करते हैं, सीनेमा लाइट्स यूज करते हैं, तो अच्छे कैमराज पे, कम बजट के कै आती है, रिजनल में भी बनती है, इवन हिंदी में भी बनती है, आज तो बहुत एडवांस्ड कैमरा मार्केट में आ गये हैं, और मैं आज से आपको पांचे साल, साताथ साल पहले का भी बता हूँ, तब भी एंट्री लेवल के कैमरे पे बड़े फिल्म स्टार की फिल्में भी बनी है, मैं आपको एक दाखिला भी दे दू, तो राम गोपाल वर्मा ने शुरुआत की थी, फाइव डी कैमरा से, जिनों अमिता बच्चन जैसे सेलिब्रेटी बलब जैसे आपके आथ में कैमरा है, वही बस फगड़ के खड़े होगे, तो अभी जो कैमरा चल रहे है वो तो उससे बहुत एडवांस्ड है, मिररलेस रेंज के जो कैमरा आते हैं, उसके साथ हम लोग सीनेमेटिक लेंसी करते हैं, हम लोग लोगों को ये कहते हैं, कि ड्राइवर सही होना चीए, आपकी गाड़ी का, तब जाके वो हाइवे पे सब को पीछे छोड़ के आगे न बटन दबा दे, एक्शन, बस चलो, हो गया, कट, तो फिल्म फिर भी वैसी ही बनेगी, तो कहने का तात पर ये है कि छोटे मिडियम रेज के कैमरेस पे भी फिल्म अच्छी बनाई जा सकते हैं, इस पे ही बना रहे हैं, और हम लोग सीनेमेटिक लेंसी उस करेंगे, हम लेके, हमको बहुत हैवी वाला कैमरा नहीं चीए, जो हम लेके हम लोग ठक जाएं, या हमको दोजन के सपोर्ट और रीगविग लेके हम भागे, हमको एक छोटा सा कैमरा चीए, जिसको गिंबल्स के उपर उसका ऐसा सैट करके, हम लोग आर्टिस्ट के साथ, जैसी उसकी डायलोग्स है, या तो जैसे उसको मुमेंट्स दिये हैं, डिरेक्टर ने भाग सके, इसलिए एक हलका कैमरा जो वेट में कम हो, और भाग दोड में हम जो अच्छे से उसको यूज करवा, ये भी एक रिजन है मैं अभय पाटिल, मैं अक्टर हूँ, और अभी जो ये फिल्म बनने जा रही है, कुछ खो गया है, ये मेरे दोस्त, नितिन मारूति मुरूर कर जो इस फिल्म के डिरेक्टर है, वही बनने जा रही है, और जब उनके दिल में ऐसा आया कि वो फिल्म है बननने जा रही है, तो उन्होंने मुझे कॉल किया, और उन्होंने मुझे कॉल करके बताया कि, अभय भय, अभी हम फिल्म बनने जा रहे है, जिसमें आप एक एहम भूमिका कर रहे हो, आपके साथ शमीम जी है, और इत्ते वाक से शमीम जी हो और मैं एक ही शुट पी थे, तो इस तरह एक फिल में जुड़ गया है, तो इस वज़े से मैं कारेक्टर के बारे में कुछ जादा नहीं बताता हूंगा, क्योंकि ये कॉमेडी थ्रिलर है और वही सस्पेंस भी है, जो मेरा रूल में प्ले कर रहा हूं, तो उसके लिए I'm very sorry, अभय आदा है, अभय आदा है, अभय बोलता है नहुसकार, मैं अभय बोलता है, यह फिल्म बनवाया चल लए हूंगार तो तु तु तहमारे काम कॉरता है, महतव अचरो तु प्ले करता है, तो नहीं पादा सांगित लेए ला, योगा योगा ने यह फिल्म में बद़ पूर योगा आयता है, योगा योगा ने मिया नी एका शूट हूं तो पुछे उम्मी माला सागी तलब वाससा आये मुने ते मड़ाले माला की मुरूड करके आपन वावी सर के ला अपनी फिल्म अनुस करतो होत अनि मेद आउगोस में आपनी शूट कर तो तू तयार रहा अनि आशब रहा करे मी या फिल्म मदे जोइन साल थ बहुत मतलब उनका काम में एक्सपरेंस बहुत अच्छा है और उन्होंने जैसे मुझे ओफर दिया मैंने फटाक से हा बोल दी क्यों तो मुझे पता है उनका काम करने का तरीका बहुत अच्छा है और वो बहुत अच्छा कर लेते हैं और उन्होंने अबैसर के लिए भी अ आमन जी भी बहुत मतलब उनों भी काफी मतलब सब्सक्राइब इस चीज के लिए तो जैसे मुझे ऑफर आया और मैंने सब स्टोरी सुना तो मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने फ्ताग से हा करती और ये बहुत बहुत अच्छी मुवी है जरूर देखना और हम इसके प में कुछ नहीं बता हूँ, आता महाराथित पहले हिंदी, नमस्ते में रसी का वानी अच्छुली नितीन जी और अभई जी इनके साथ मेरी फर्स्स मीटिंग है ऐसा ने कि पहली बार हम कहां पर मिले थे या कोई पहला प्रोजेक्ट किया हुआ है लेकिन ये फर्स्ट मीटिंग है और इन्होंने मेरी मतलब मेरा प्रोफाइल जो सिलेट किया मेरी सिलेक्शन जो की इनके वज़े से मैं उनकी तो पहले हो थैंक्फूल बहुत थैंक्यू बोलना चाहती हूँ उनको और मतलब इसमें जो भी मेरा क्यारेक्टर इसके बारे में तो मैं नहीं बता सकती हूँ क्योंकि अब तक मतलब जो भी सिलेक्शन हुआ है और सर ने आप तक मुझे बताया नहीं है इसलिए मैं आपके सामने नहीं बता सकती हूँ कि अच्छा कि नमस्ते मेरा नाम स्वाथी करनेकर है मैं एक ठेटर आर्टीस हूं अभी तक मैंने बहुत सारी सीरियल मूवी वेब सीरीज करते आयूं और मेरा ठेटर चालू रहता है अभी तक रही बात नितिन जी से और इस मूवी का अटेजमेंट मुझे एक बिन नितिन ज क्या कर रहे हूं मैं तो मैंने बोला अभी फिलाल तो मेरा प्रोजक्त चालू है लेकिन अभी इत्रा कुछ नहीं है तो उन्होंने मुझे कहा कि अम एक मूवी कर रहे तो आपका प्रोफाइल आम लगो ने सेलेक्ट किया हैं तो मैंने मैं एकदम एकड़ उनको हां बोल दि रॉड़क्टरमूजे पता है मेरा अर सबसे बड़ी बात क्या होती है कि मेरा पकत्थे देखने के बाद कितना हंस बाँ तो मुझे उच्छा लगेगा तो इनकी में बताओं गी नहीं और दूसरी बात मुझे इनका प्रोडाक्शन और अमरे प्रोडुसर सहाब आम आजी और डारेक्टर सहाब सब का मितलब कॉंटेक्स बहुत अच्छा है और मैं फर्स तून के साथ मेरा भी नाम नितिन है, डारेक्टर सरका नाम भी नितिन है, मैं एक ठेटर आटिस्ट हूँ, मैंने आभी तक कई शॉट फिम्स किये, और एक दो वेब सेरीज में भी काम किया है, और इस प्रोजेक्ट के बार में बताऊंगा तो मेरे इस प्रोजेक्ट से कॉंटेक्ट तो न मतलब 22 जून को अपना ये सेरेमनी है, निव मोवी का, तो अगर टाइम मिले तो आज जाना, मैं बोले ठीक है, चलो आज आते, तो यहाने के बाद पता चला कि मतलब एक नया प्रोजेक्ट बनने जा रहा है, उसमें नितिन सार डिरेक्टर है, अमन सिंग प्रोडूसर है, बहुत अच्छी टीम है, मैंने खुद को मतलब, मतलब खुद को में खुशने सिर्व सरम जूंगा कि मुझे आच्छा प्लाटफोर्म मिल रहा है, अभी देखते आभी इस प्लाटफोर्म से मुझे कितना मतलब आच्छा सक्सेस मिलता है, थैंक्यू.